दोस्तों, स्वागत है आप सभी का BSE and NSE ADDA में। इस वीडियो में हम पहले देखेंगे कि कल का जो इंट्राडे का स्टॉक था उसने कैसा परफॉर्म किया और उसके बाद देखेंगे आज के लिए इंट्राडे के तौर पर किस स्टॉक को चुना है मैंने। दोस्तों, इसके पहले इंट्राडे के तौर पर मैंने स्टॉक बताया था आईसीआईसीआई बैंक को। आपको इसे बाय करना था छः सौ चौरासी पर और शॉर्ट सेल करना था 675 पर। तो जैसा कि आप अपनी स्क्रीन पर देख पा रहे हैं, ये ओपन हुआ था 680 पर और इसने हाई मारा था 687.75 का और लो मारा है 663.6 का। तो इस तरीके से इसने अपने शॉर्ट सेल के टारगेट को बहुत ही अच्छे से अचीव किया और एक बहुत ही अच्छी ट्रेड साबित हुई। उम्मीद है कि आप सभी ने इसमें प्रॉफिट बुक किया होगा। चलिए अब देख लेते हैं कि आज का हमारा इंट्राडे का कौन सा स्टॉक है। दोस्तों, आज हमें ट्रेड करने रहेगी एस I S में। आप चाहें तो अपनी ट्रेड भी इस स्टॉक में डाल सकते हैं। आप देख लेते हैं किस पॉइंट पर आपको बाय करना रहेगा और किस पॉइंट पर शॉर्ट सेल करना रहेगा। दोस्तों, आप इसे बाय करेंगे 532 पर और पहला टारगेट रखेंगे 535 का, दूसरा टारगेट 540 का। लेकिन अगर यही गिरना शुरू होता है तो आप इसे शॉर्ट सेल करेंगे 523 पर और पहला टारगेट 520, दूसरा टारगेट 518। और दोस्तों, जैसा कि मैं आपको अपने सभी वीडियोस में रूल्स बताता आया हूं कि कभी भी ट्रेड डालते टाइम जल्दबाजी मत करिए, पेशेंस के साथ ट्रेड डालिए और टारगेट का इंतज़ार करिए, स्टॉप लॉस लगा के रखिए या स्टॉप लॉस को मैनुअली सेट कर लीजिए। ज़्यादा से ज़्यादा क्या होगा, किसी दिन आपका स्टॉप लॉस हिट होगा या आपका टारगेट हिट होगा। कभी भी जल्दबाजी नहीं करनी चाहिए। इस बात की मैं आपको गारंटी दे सकता हूँ, भले ही एक दिन लॉस हो बट हर दिन नहीं होगा। आप एंड ऑफ द मंथ या end of the week profit में ही रहेंगे, लेकिन रूल्स को फॉलो ज़रूर कीजिए। कभी ये बात मत सोचिए कि आपने स्टॉप लॉस लगा के रखा तो उस दिन लॉस हो गया, ये चीज़ नहीं करनी है, क्योंकि अगर आप स्टॉप लॉस लगा के नहीं रखेंगे तो किसी दिन ऐसा हो सकता है कि आपका बहुत ज़्यादा लॉस हो जाए और वो लॉस कवर ना किया जा सके पूरे महीने भर। तो हमेशा ही स्टॉप लॉस को लगा के रखिए, भले ही उसकी वजह से कभी लॉस हो जाए, कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप एंड ऑफ द मंथ देखिए या एंड ऑफ द वीक देखिए, आप हमेशा प्रॉफिट में ही रहेंगे। तो स्टॉप लॉस का इस्तेमाल करिए, ज़्यादा प्रॉफिट के चक्कर में मत पड़िए, टारगेट वन बुक करने की कोशिश करिए और सही टाइम पर एग्जिट मारकर ट्रेड से बाहर हो जाइए। तो दोस्तों, इस वीडियो में बस इतना ही। कल फिर आप सभी से मुलाकात होगी इसी समय पर। लेकिन अगर आपने अभी तक इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। तब तक के लिए आप सभी का धन्यवाद।